दोस्तों, जैसे ही महिला गर्भवती होती है, कहीं ना कहीं उसके मन में ये सवाल जरूर चलता है कि होने वाला शिशु लड़का होगा या फिर लड़की, चाहे वह गर्भवती महिला लड़का और लड़की में भेद नहीं कर रही हो। यानी कहने का ये मतलब है कि बहुत से कपल ये जानने की जिज्ञासा रखते हैं कि उनका होने वाला शिशु लड़का होगा या फिर लड़की। दोस्तों, वैसे तो लड़का और लड़की में कोई अंतर नहीं है, लेकिन फिर भी गर्भवती महिलाओं के अंदर ये जिज्ञासा बनी रहती है कि कैसे वो घर पर ही ये पता लगा सके कि होने वाला शिशु लड़का होगा या फिर लड़की। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। Pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के अंदर बहुत से अलग-अलग बदलाव महसूस होते हैं। ऐसे में महिला के शरीर में होने वाले इन बदलाव से पुराने जमाने में जो हमारे बुजुर्ग होते थे वो ये आइडिया लगाने की कोशिश करते थे कि होने वाला शिशु लड़का होगा या फिर लड़की। और दोस्तों, ये अंदाजा महिलाएं घर में बैठकर ही लगा लेती थी और कई हद तक बुजुर्ग महिलाओं का ये अंदाजा सही भी साबित होता था। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे लक्षण लेकर आई हूँ जिनसे कि आप घर पर ही बैठकर ये आइडिया लगा सकते हैं कि आपने एक Baby Boy को कंसीव किया है या फिर एक Baby Girl को। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिस ना हो। तो दोस्तों, सबसे पहला लक्षण है सोने का तरीका। अगर गर्भवती महिलाओं को बाईं करवट लेकर सोना ज्यादा पसंद है, यानी कि उन्हें बाईं करवट लेकर सोने से कंफर्ट महसूस होता है, तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। वहीं अगर गर्भवती महिलाओं को दाईं करवट लेकर सोना पसंद है तो ये गर्भ में लड़की होने का साइन माना जाता है। दूसरा है दोस्तों, शिशु की हलचल। अगर प्रेग्नेंट महिला को शिशु की हलचल पेट के निचले हिस्से में महसूस होती है तो ये माना जाता है गर्भ में लड़का होने का लक्षण। वहीं अगर गर्भवती महिला को पसलियों में बच्चे की ज्यादा हलचल महसूस होती है तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। तीसरा है दोस्तों, सूजन। यूं तो Pregnancy के दौरान सूजन आना आम बात है, लेकिन दोस्तों अगर गर्भवती महिला के पैरों में बहुत ज्यादा सूजन आ रही है तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। वहीं अगर गर्भवती महिला के पैरों में बिल्कुल भी सूजन नहीं आ रही है या फिर बहुत कम सूजन है तो ये गर्भ में लड़का होने का साइन माना जाता है। चौथा है दोस्तों, ब्रेस्ट का आकार। गर्भावस्था के दौरान यदि गर्भवती महिला का बायां स्तन दाएं स्तन से बड़ा हो जाता है तब ये माना जाता है कि आपके गर्भ में एक लड़की पल रही है। लेकिन ठीक इसके विपरीत अगर आपका बायां स्तन दाएं स्तन से बड़ा है तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। पांचवा है दोस्तों, पेट पर लाइन होना। Pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के पेट पर एक काली लाइन पड़ जाती है और यदि ये लाइन पेट से होते हुए नाभि के नीचे तक बिल्कुल स्ट्रेट जाती है तो ये पेट में बेटा होने का लक्षण माना जाता है। और यदि ये लाइन नाभि के पास आकर मुड़ जाती है तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। छठवां है दोस्तों, चेहरे पर निखार आना। ऐसा माना जाता है कि अगर Pregnancy के दौरान महिला के चेहरे पर निखार बढ़ जाता है तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। वहीं अगर Pregnancy के दौरान आपके चेहरे में बहुत ज्यादा छाइयां पड़ गई हैं, कील मुहासे बहुत ज्यादा होने लगे हैं, आपका चेहरा पहले से डल पड़ गया है तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। सातवां है दोस्तों, जीभ का स्वाद। Pregnancy के दौरान महिला के अंदर होने वाले हार्मोनल के चेंजेस से जीभ के स्वाद में भी चेंजेस आता है। यदि गर्भवती महिलाओं को खट्टा या नमकीन खाने का ज्यादा मन करता है तो ये गर्भ में बेटा होने का लक्षण माना जाता है। वहीं अगर गर्भवती महिलाओं को बहुत ज्यादा मीठा खाने का मन करता है तो ये गर्भ में बेटी होने का लक्षण माना जाता है। आठवां है दोस्तों पेट का आकार। दोस्तों अगर गर्भवती महिला को अपने पेट का आकार गोल दिखाई देता है तो ये गर्भ में लड़का होने का साइन माना जाता है। और यदि गर्भवती महिला को पेट लटका हुआ महसूस होता है, यानी कि आपको अपना पेट लंबा महसूस होगा, तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। नौवां है दोस्तों सिर के बाल। यदि Pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के बाल बहुत ज्यादा बेजान हो गए हैं, बाल बहुत ज्यादा झड़ने लगे हैं, तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। लेकिन अगर महिला के बाल पहले से और अच्छे हो जाएं, और ज्यादा मजबूत हो जाते हैं और बाल लंबे होने लगते हैं, तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। दसवां है दोस्तों शरीर के बाल। Pregnancy के दौरान यदि गर्भवती महिला के शरीर के बालों की ग्रोथ बढ़ जाए तो ये मान लेना चाहिए कि गर्भ में लड़का है। यदि महिला के शरीर के बालों की ग्रोथ बिल्कुल वैसी ही है जैसे पहले थी तो ये गर्भ में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। तो दोस्तों ये थे कुछ लक्षण जिनसे कि आप आसानी से घर पर ही ये पता लगा सकते हैं कि आपने एक Baby Boy को कंसीव किया है या फिर Baby Girl को। हालांकि दोस्तों इसका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, ये मात्र आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए बताया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।